सो, दोस्तों मैं आज के इस वीडियो में आपको मैं बताने वाला हूं कि अगर आपका bank account State Bank of India में है तो आप जो है yono sbi application का यूज करके आप अपने बैंक अकाउंट को फुल मैनेज कर सकते हैं। जैसे कि जो है आप मनी ट्रांसफ़र कर सकते हैं, अकाउंट स्टेटमेंट निकाल सकते हैं, उसके बाद जो है आप एफडी अकाउंट, आरडी अकाउंट खोल सकते हैं, उसके बाद जो है आप न्यू एटीएम कार्ड के लिए अप्लाई कर सकते हैं, न्यू चेकबुक के लिए अप्लाई कर सकते हैं, जो कि आपको काफ़ी सारे फैसिलिटी जो है yono sbi application में मिल जाते हैं। और आप जो है yono sbi application के जरिए आप जो है SBI ATM से कैश भी निकाल सकते हैं। तो मैं आपको बताने वाला हूं कि yono sbi application में आप किस तरीके से registration कर सकते हैं, स्टेप बाय स्टेप मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं। तो अगर आप जो है yono sbi application में registration करना चाहते हैं तो आप इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिए और अगर आपको ये वीडियो पसंद आता है तो लाइक कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। तो चलिए शुरू करते हैं। तो इसके लिए जो है आपको सबसे पहले मोबाइल के गूगल प्ले स्टोर को ओपन करना है और यहाँ पे आपको सर्च करना है yono sbi। जैसे ही आप yono sbi search करेंगे तो आपको yono sbi का जो है ऑफिशियली ऐप दिख जाएगा, जो कि आप देख सकते हैं कि इस एप्लीकेशन का जो डाउनलोड है 100 मिलियन प्लस है। तो इस एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लेना, जो कि मैं पहले से ऑलरेडी डाउनलोड कर रखा हूँ। तो हम ओपन पे क्लिक करते हैं और डाउनलोड करने के बाद आपको ओपन पे क्लिक करना है। उसके बाद जो है आपको कुछ इस तरीके से अलाउ कर देना है। उसके बाद आपको यहाँ पे एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, देख सकते हैं रजिस्टर now, ये ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। तो आपको इस पे क्लिक करना है। जैसे ही आप इस पे क्लिक करेंगे आपको अलाउ पे क्लिक करना है। उसके बाद जो है आपको यहाँ पे सिम वन और सिम टू का ऑप्शन मिल जाएगा। तो यहाँ पे सिलेक्ट करना है कि आपका रजिस्टर मोबाइल नंबर सिम वन में है या सिम टू में है। उसके बाद जो है आपको नीचे नेक्स्ट पे क्लिक करना है, फिर आपको अलाउ पे क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पे प्रोसेसिंग लेगा और यहाँ पे जो है टाइमर चलेगा, देख सकते हैं यहाँ पे कुछ सेकंड यहाँ पे टाइम चलेगा, देख सकते हैं यहाँ पे उल्टा सेकंड चल रहा है। तो आपको यहाँ पे थोड़ा देर वेट करना है और उसके बाद जो है आपको अकाउंट नंबर फिलअप करने का ऑप्शन आ जाएगा। तो अब यहाँ पे देख सकते हैं कि सेकंड यहाँ पे उल्टा चल रहा है। अब यहाँ पे अकाउंट नंबर फिलअप करने का ऑप्शन आ चुका है। तो यहाँ पे आपको अपना बैंक अकाउंट नंबर फिलअप करना है। उसके बाद जो है आपको अपना डेट ऑफ बर्थ फिलअप करना है और उसके बाद जो है नीचे नेक्स्ट का ऑप्शन मिल जाएगा, नेक्स्ट पे क्लिक करना है। उसके बाद जो है आपको यहाँ पे एक ऑप्शन आ जाएगा, देख सकते हैं create your SBI internet banking, और यहाँ पे आपको प्रोसीड का ऑप्शन दिख जाएगा, तो आपको इस पे क्लिक करना है। उसके बाद जो है आपको दो ऑप्शन मिल जाएगा, जो कि आप स्क्रीन पे देख सकते हैं। मैं आपको हाईलाइट करके दिखा देता हूँ। पहला ऑप्शन मिल जाएगा register for YONO with my ATM card और दूसरा ऑप्शन मिल जाएगा रजिस्टर विथ अकाउंट डिटेल्स। मैं आपको बता दूं कि अगर आप जो है नीचे वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो इसके लिए आपको ब्रांच जाना होगा, तभी जो है आप yono sbi application में registration कर पाएंगे। बट सबसे ऊपर वाला जो ये ऑप्शन है register for YONO my with ATM card, तो इस पर अगर आप क्लिक करते हैं तो आप एटीएम कार्ड के थ्रू जो है आप yono sbi application में registration कर पाएंगे, जो कि इसके लिए आपको ब्रांच विजिट करने की ज़रूरत नहीं है। तो आपको जो है इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है, विथ my ATM card का जो ऑप्शन है इस पर क्लिक करना है। उसके बाद जो है आपको यहाँ पे फिर से अकाउंट डिटेल्स का ऑप्शन आ जाएगा, तो यहाँ पे आपको अपना अकाउंट नंबर फिर से फिलअप करना है। उसके बाद जो है आपको यहाँ पे अपना date of birth fill up करना है और उसके बाद जो है नीचे आपको नेक्स्ट का ऑप्शन मिल जाएगा, तो नेक्स्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। उसके बाद जो है आपके मोबाइल नंबर पे ओटीपी रिसीव हो जाएगा, तो यहाँ पे ओटीपी डाल देना है। जो मोबाइल नंबर आपके बैंक अकाउंट से लिंक होगा उसी मोबाइल नंबर पे ओटीपी रिसीव होगा, तो यहाँ पे ओटीपी डाल देना है। और ओटीपी डालने के बाद यहाँ पे नीचे सबमिट का ऑप्शन दिख जाएगा, सबमिट पे क्लिक करना है। उसके बाद जो है आपको यहाँ पे कुछ इस तरीके का इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। तो सबसे पहले यहाँ पे आपका नाम शो कर जाएगा, उसके बाद जो है सीआईएफ नंबर शो कर जाएगा और यहाँ पे एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा सिलेक्ट ट्रांजैक्शन राइट, देख सकते हैं। इनमें आपको तीन ऑप्शन मिल जाता है, पहला व्यू, दूसरा लिमिटेड और तीसरा फुल। तो सबसे नीचा वाला जो ये ऑप्शन है देख सकते हैं, फुल का जो ये ऑप्शन है इस पर क्लिक करना है और उसके बाद जो है नीचे आपको नेक्स्ट का ऑप्शन मिल जाएगा, नेक्स्ट पे क्लिक करना है। उसके बाद जो है आपको ATM card details fill up करने का ऑप्शन आ जाएगा, तो आपको अपने एटीएम कार्ड का लास्ट का जो है सिक्स डिजिट नंबर यहाँ पे डाल देना है, जो कि आपके एटीएम कार्ड पे मिल जाएगा। तो एटीएम कार्ड का लास्ट का सिक्स डिजिट नंबर यहाँ पे डालना है और उसके बाद जो है आपको नेक्स्ट का ऑप्शन मिल जाएगा, नेक्स्ट पे क्लिक करना है। उसके बाद जो है आपको एटीएम पिन डालने का ऑप्शन आ जाएगा, तो आपको यहाँ पे एटीएम पिन डाल देना है। जो भी आपके एटीएम कार्ड का पिन है फोर डिजिट का यहाँ पे डाल देना है और उसके बाद जो है नीचे आपको सबमिट का ऑप्शन दिख जाएगा, सबमिट पे क्लिक करना है। उसके बाद जो है आपको यूजर नेम और पासवर्ड क्रिएट करने का ऑप्शन आ जाएगा yono sbi का, जो कि आप देख सकते हैं सेट इंटरनेट बैंकिंग डिटेल्स, यानी कि आपको इंटरनेट बैंकिंग का एक यूजर नेम बनाना है। उसके बाद जो है आपको एक पासवर्ड बनाना है, जो कि आप जो है यूजर नेम और पासवर्ड कैसे क्रिएट करेंगे तो आप यहाँ पे देख सकते हैं। सबसे पहले यहाँ पे लिखा हुआ है कि यूजर नेम आपको किस तरीके से बनाना है, जो कि आप जो है थ्री कैरेक्टर से लेकर जो है मैक्सिमम आप जो है बीस कैरेक्टर तक बना सकते हैं, जो कि विदाउट स्पेस, यानी कि किसी भी तरीके का स्पेस नहीं होना चाहिए। अगर आपका नाम यहाँ पे राजू कुमार है तो आप राजू कुमार लिख सकते हैं, बट यहाँ पे बीच में किसी भी तरीके का स्पेस नहीं होना चाहिए। उसके बाद यहाँ पे है पासवर्ड, तो आपको पासवर्ड क्रिएट कर लेना है, जो कि आपको पासवर्ड किस तरीके से क्रिएट करना है वो भी यहाँ पे लिखा हुआ है, देख सकते हैं। एट कैरेक्टर से लेकर जो है आप 20 कैरेक्टर तक बना सकते हैं, यानी कि मिनिमम जो है आपको एट कैरेक्टर का होना चाहिए, जिसमें जो है आपको सबसे पहले एक कैपिटल लेटर होना चाहिए, उसके बाद स्मॉल लेटर, उसके बाद जो है आपको कोई सिंबल होना चाहिए और कोई अंक होना चाहिए। जैसे कि आप कैपिटल में जे लिखेंगे, उसके बाद जो है I O G O at the rate एक दो तीन चार, इस तरीके से अगर आप बनाएंगे तो आपका पासवर्ड बन जाएगा। तो आपको अपने अकॉर्डिंग जो है यूजर नेम और पासवर्ड क्रिएट कर लेना है, जो भी आप यूजर नेम और पासवर्ड रखना चाहते हैं। उसके बाद जो है आपको नीचे कंफर्म का ऑप्शन दिया जाएगा, इस पर क्लिक करना है। उसके बाद जो है आपका yono sbi application जो है एक्टिवेट हो जाएगा, जो कि यहाँ पे लिखा हुआ आ जाएगा, देख सकते हैं you have successfully activated your account on YONO. तो यहाँ पे सक्सेसफुल का मैसेज आ जाएगा, बट आपको जो है सिक्स डिजिट का जो है एम पिन सेट करना होगा, क्योंकि जो है आप दोबारा से yono sbi application को ओपन करेंगे तो आपसे ज़्यादा कुछ नहीं मांगा जाएगा, बस आपसे जो है सिक्स डिजिट का पिन मांगा जाएगा, इसलिए आपको जो है एम पिन सेट करना होगा।
तो एम पिन सेट करने के लिए नीचे एक ऑप्शन मिल जाएगा आपको सेट एम पिन का, तो आपको इस पर क्लिक करना है। उसके बाद जो है आपको six digit M PIN set करने का ऑप्शन आ जाएगा, जो कि आप देख सकते हैं सेट न्यू एम पिन और री इंटर न्यू एम पिन। तो यहाँ पे आपको सिक्स डिजिट का एम पिन सेट कर लेना जो आप याद रखना चाहते हैं। मैं आपको बता दूं, अभी आप जो एम पिन सेट करेंगे इसी एम पिन से जो है आप दोबारा से yono SBI application में आप लॉगिन हो पाएंगे। तो यहाँ पे जो है आपको एम पिन अपने अकॉर्डिंग सेट कर लेना जो आप याद रखना चाहते हैं। एम पिन सेट करने के बाद नीचे आपको नेक्स्ट का ऑप्शन मिल जाएगा, नेक्स्ट पे क्लिक करना है। जैसे आप नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे लिखा हुआ आ जाएगा congratulation you have successfully registered. तो आपको ओके पे क्लिक कर देना है। जैसे ही आप ओके पे क्लिक कर देंगे तो आप जो है yono SBI application में लॉगिन हो जाएंगे, जो कि आपको यहाँ पे कुछ इस तरीके का इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। तो अब यहाँ पे आप देख सकते हैं कि यहाँ पे अकाउंट का ऑप्शन मिल जाता है, तो इस पे क्लिक करके आप अकाउंट स्टेटमेंट निकाल सकते हैं। डिपॉजिट का ऑप्शन मिल जाता है, इस पर क्लिक करके जो है आप एफडी अकाउंट, आरडी अकाउंट खोल सकते हैं। लोन का ऑप्शन मिल जाता है, इस पर क्लिक करके आप लोन के लिए अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पे कार्ड का ऑप्शन मिल जाता है, इस पर क्लिक करके आप जो है SBI ATM card के लिए अप्लाई कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे योनो पे का ऑप्शन मिल जाता है, इस पर क्लिक करके जो है आप मनी ट्रांसफर कर सकते हैं। और यहाँ पे योनो कैश का ऑप्शन मिल जाता है, तो इस पर क्लिक करके जो है आप SBI ATM के थ्रू कैश निकाल सकते हैं, जो कि काफ़ी सारे ऑप्शन आपको मिल जाते हैं yono sbi में। और जैसे कि मैं आपको यहाँ पे बता दूं कि आप नीचे स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पे जो योनो पे का ऑप्शन दिया जाता है, इस पर अगर आप क्लिक करते हैं तो यहाँ पे आपको क्विक ट्रांसफ़र का ऑप्शन मिल जाता है, तो आप इस पर क्लिक करेंगे। जैसे कि मैं आपको यहाँ पे दिखा देता हूँ कि अगर आप क्विक ट्रांसफ़र पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे SBI और अदर बैंक का ऑप्शन आ जाता है। तो अगर आप जो है SBI bank के अकाउंट में पैसे ट्रांसफ़र करना चाहते हैं तो आप इस पर क्लिक करेंगे, और अगर आप किसी अदर बैंक में अकाउंट में पैसे ट्रांसफ़र करना चाहते हैं तो आप इस पर क्लिक करके जो है आप पैसे ट्रांसफ़र कर सकते हैं, जो कि आपको यहाँ पे मनी ट्रांसफ़र का भी ऑप्शन आ जाता है।
सो इस तरीके से जो है आप yono SBI application में आप registration कर सकते हैं। I hope आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, कमेंट कीजिए। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you so much, bye.